नमस्कार प्रिय मेष से लेकर के मीन राशि वाले, मैं हूं astrologer dr. Ravi Gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि प्रिय मेष से लेकर के मीन राशि वाले, एक और बाधा जो सफलता में रोड़ा बन रहा था वो हो रहा है आज से दूर। जी हां, प्रिय मेष से लेकर के मीन राशि वाले, आज मैं आपको बताऊंगा कि ग्रहों में महत्वपूर्ण ग्रह जो प्रत्येक मनुष्य के जीवन में उसके कर्म और आय के अधिष्ठाता होते हैं, यानी मैं बात कर रहा हूं शनि देव का। शनि देव आज यानी 12 मई को प्रातः आठ बज के सात मिनट से लेकर के 18 अगस्त रात्रि का दस बज के तीन मिनट तक कर रहे हैं अपने नक्षत्र को परिवर्तन और जा रहे हैं purva bhadrapada nakshatra के द्वितीय चरण में। तो मैं आपको बताऊंगा कि प्रिय मेष से लेकर के मीन राशि वाले, ये जो शनि का नक्षत्र चरण परिवर्तन हो रहा है, ये निश्चित तौर पे आपके जीवन में बहुत सारी जो सफलता में बाधा उत्पन्न कर रहा था, जो रोड़ा उत्पन्न कर रहा था, उसमें कहीं ना तो कहीं रास्ता खुलेगा, यानी वो बाधा दूर होगा। प्रिय मेष से लेकर मीन राशि वाले, देखिए हो क्या रहा है। शनि देव वर्तमान समय में कुंभ राशि में है और बृहस्पति के नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद में है, लेकिन ये पूर्वा भाद्रपद के प्रथम चरण में थे जहां पे ये बहुत ज्यादा शुभकारी नहीं थे। पूर्वा भाद्रपद के प्रथम चरण में मनुष्य को क्रोध, अस्थिरता, तनाव, डिस्टरबेंस और परेशानी पैदा करता है। लेकिन purva bhadrapada nakshatra के द्वितीय जो चरण होते हैं, इसमें जो है शनिदेव लाभकारी, उन्नति, सुखी, मनुष्य को शांत चित्त, धन की प्राप्ति और कर्मठ और मन को स्थिरता की ओर लेकर के जाता है। तो ये बृहस्पति का जो नक्षत्र चरण का परिवर्तन है, ये बहुत ही और शुभ और लाभकारी है। और प्रत्येक राशिफल के अनुसार मैं बताऊंगा कि किस किस लोगों को और किस किस राशि को किस प्रकार से बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा, जिसमें दो महत्वपूर्ण जानकारी मैं दे दूं। पहला कि ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, जिनको अपना चंद्र राशि पता है आप देखें, नहीं पता नाम या लग्न से देखें। दूसरी जानकारी, एक चंद्र राशि पर आधारित वीडियो है। दूसरी जानकारी ये है, माफ करेंगे, दूसरी जानकारी ये है कि ये गोचर पे आधारित वीडियो है। अगर किसी के जीवन में ये पूर्ण रूपेण मैच नहीं करता तो अपनी जन्म पत्रिका दिखाएं, अपने कर्म पे ध्यान दें, क्योंकि जन्म पत्रिका की स्थिर ग्रह, महादशा, अंतर्दशा और उसके कर्म का ही मनुष्य के ऊपर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ता है और गोचर को थोड़ा शामिल किया जाता है। और एक महत्वपूर्ण जानकारी कि ये जो शनि का नक्षत्र परिवर्तन हो रहा है, ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है जो खास करके राजनीतिक क्षेत्र में है, जो खास करके मकर और कुंभ लगन में जन्म लिए हैं, जिनके कुंडली में शनि उच्चस्थ है या कमजोर पोजीशन में, उनके लिए बहुत ही अच्छा है। साथ में जो व्यक्ति जुडिशियल से रिलेटेड, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, इंजीनियरिंग से रिलेटेड, जो व्यक्ति अपने जीवन में प्रॉपर्टी से, टाइल, मार्बल, इसके अलावा घरेलू ट्रेडिंग के प्रोडक्ट से रिलेटेड, इसके अलावा जो है जो व्यक्ति मेडिकल फील्ड में है उनके लिए कुछ हद तक लाभ की स्थिति देखते हुए बनेगी, ये बात की 100% श्योरिटी है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि मेष से लेकर मीन राशि वाले ये शनि का नक्षत्र चरण का जो परिवर्तन हो रहा है आज से लेकर के 18 अगस्त तक, इसका आपके जीवन पे वास्तविकता तौर पे क्या प्रभाव पड़ेगा, जिसमें सबसे पहले राशिफल के श्रृंखला में सभी को पता है मैं प्रारंभ करूंगा मेष राशि। मेष राशि या नक्षत्र परिवर्तन में आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है। यह आपके जीवन में आय के सोर्स को बढ़ाएगा, बड़े भाई बहनों से आपके तालमेल को पैसे को मैटर को लेकर ठीक करेगा, करियर में आपकी स्थिरता बनेगी, मान सम्मान वापस लौटता हुआ दिखेगा, डिप्रेशन से आप थोड़े से बाहर आएंगे, सोच समझ के जीवन के बड़े बड़े डिसीजन को आप लेने वाले रहेंगे, रुकी हुई शिक्षा आपके पूर्ण रूपेण प्रारंभ हो जाएगी, विदेशों में एडमिशन से रिलेटेड कुछ शुभ समाचार मिलता हुआ नजर आएगा, संतान से मतभेदता खत्म होते हुए या संतान कंसीव होते हुए गुड न्यूज मिलेगा। आपके लव लाइफ में काफी परेशानियां, डिस्टर्बेंस जो चल रही थी, इसमें सुधार की स्थिति देखने को मिलेगा। साथ में लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का कुछ लाभ मिलता हुआ आपको नजर आएगा। इसके अलावा घरेलू संपत्ति या फिर ससुराल पक्ष की संपत्ति से रिलेटेड जो विवाद है उसमें कमियां देखने को मिलेगा। आपके पेट और पैरों से रिलेटेड और गले से रिलेटेड समस्याओं को दूर करेगा। हेयर फॉल, बिना मतलब का पिंपल्स या चेहरे में फोड़े फुंसी जो निकल रहे हैं, इसमें यह बहुत हद तक कमी करने का कोशिश करेगा। इसके अलावा जो है आपकी यात्राएं लाभकारी होंगी। अचानक आया हुआ धन आप संचित करेंगे। जो नए नौकरी व्यवसाय के लिए परेशान है उनके लिए रास्ता बेहतर खुलेगा। सबसे बड़ी बात क्या है कि जीवन साथी से दूरियों को तो ठीक करेगा, साथ में पिता से आपके तालमेल को बहुत ही अच्छा करता हुआ नजर आएगा। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए आपको प्रत्येक दिन ओम श्री कृष्ण कृष्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। वृषभ राशि वाले, जब शनि का नक्षत्र चरण परिवर्तन हो रहा है तो आपके जीवन में नए नौकरी व्यवसाय के योगों में वृद्धि होते हुए दिखेंगे। बहुत ज्यादा कर्ज और लोन को लेकर के परेशान है वो ठीक होगा। साथ में विदेश जाने से रिलेटेड डॉक्यूमेंट या वीजा, पासपोर्ट, ग्रीन कार्ड से रिलेटेड कुछ हद तक समस्याओं को यह ठीक करता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा विवाह के कुछ ढंग के रिश्ते नहीं आ रहे थे वो आने प्रारंभ हो जाएंगे। जीवन साथी के स्वास्थ्य को ठीक करेगा। पार्टनरशिपिंग में कुछ मिसगाइड हुए पड़े हैं या अस्थिरताएं हैं तो उसमें सुधार की स्थिति को लाएगा। आपके कंपटीटर आपके खिलाफ बातें कर रहे थे वो आपके फेवर में आते हुए दिखेंगे। काफी समय से खुद की संपत्ति या प्रॉपर्टी बनाना चाह रहे हैं वो नहीं हो रहा, वो ले सकते हैं। वाहन बन ले सकते हैं। सामाजिक वैल्यू आपकी ठीक होगी। आपके स्टाफ वगैरह जो कंपनी छोड़ गए थे वो आपके फेवर में आते हुए दिखेंगे। इसके अलावा जो है प्रमोशन सालों से रुका हुआ आपका प्रारंभ होता हुआ नजर आएगा। सरकार से रिलेटेड जो भी इशू है वो दूर होते हुए नजर आएंगे।
द्वितीय विवाह को लेकर के यह समय बहुत ही बेहतर रहेगा। जिनके डाइवोर्स की स्थिति बन गई है, अब तालमेल बेहतर नहीं हो रहा है, थर्ड पार्टी के चक्कर में भी नहीं हो रहा है, लेकिन अब आपके तालमेल कुछ बेहतर होते हुए नजर आएंगे। आप स्थिर होकर के स्पिरिचुअलिटी के तरफ से कुछ झुकाव करके घमंड और ईगो को शांत करके मैरिड लाइफ में जुड़ेंगे। इसके अलावा पुराने मित्रों का कुछ हद तक साथ मिलेगा। किसी प्रकार का स्कैम या स्कैंडल या धोखा आपके साथ हुआ था वो ठीक होता हुआ नजर आएगा। काफी समय से लंबी छुट्टियां वगैरह नहीं मिल रही थी, वो मिलता हुआ नजर आएगा। और सबसे बड़ी बात क्या है कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट तो एक सामान्य बात है, विदेश जाने की संभावनाएं अच्छी बन रही हैं। पूरे स-, ए, पूरे के पूरे इस शनि के नक्षत्र परिवर्तन के फल को बेहतर बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए, प्रत्येक दिन आपको क्या करना चाहिए, भगवान शिव के समक्ष एक सरसों तेल का दीप प्रज्वलित करना चाहिए। मिथुन राशि वाले, जब शनि का नक्षत्र चरण परिवर्तन हो रहा है तो आपके जीवन में सबसे बड़ा बेनिफिट होगा कि व्यर्थ का केस मुकदमा से आप बाहर निकल रहे हैं। संपत्ति सेल हो जाएगा, क्योंकि संपत्ति सेल होने में कुछ गवर्नमेंट के तरफ से, कुछ भाई बहनों के तरफ से, कुछ हद तक पिता के तरफ से जो बाधाएं उत्पन्न हो रही थी वो ठीक होगा। काफी समय से आप घर को चेंज करके दूसरे जगह पे प्रॉपर्टी लेना चाह रहे हैं, लेकिन परिवार के मोह माया में या ससुराल पक्ष के मोह माया में आप छोड़ नहीं पा रहे हैं, जबकि नीडेड, नीडेड है आपके लिए, क्योंकि परिवार को अच्छा पालन पोषण करना आपका हक है, वो कर पाएंगे। आपके संतान के इनकम के रास्ते खुल जाएंगे, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। साथ में सबसे महत्वपूर्ण बात यहां पे क्या है कि इनकम के सोर्स तो एक सामान्य बात है। अगर आपके फैमिली में कोई बड़े भाई बहन या छोटे भाई बहनों का विवाह नहीं हो रहा है या उनका वैवाहिक जीवन कुछ हद तक खराब है, तो उसमें सुधार की संभावनाएं बन जाएंगी। अचानक अचानक आया हुआ इनकम आप अपने लोन और कर्ज की समाप्ति करेंगे। वही लोन और कर्ज के चक्कर में शत्रुता जो बढ़ रहा था वो खत्म होता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा जो है छोटा ही नौकरी मिले, कुछ इनकम के सोर्स तो खुले, आप ज्वाइनिंग करते हुए नजर आएंगे। मतलब जिनका बिल्कुल नौकरी का योग बंद था, अब नौकरी के कुछ न कुछ या इनकम के सोर्स खुलते हुए नजर आएंगे। उल्टा बोल दिया, माफ करेंगे। इसके अलावा जो है सबसे महत्वपूर्ण बात क्या, कोई खानदानी संपत्ति सेल होकर के कुछ लोन और कर्ज की समाप्ति कर सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या, पुराना कोई केस मुकदमा में आप विजयी हो रहे हैं। इसके अलावा जो है ए, ए, कह सकता हूं कि आपके पीठ पीछे जो है कुछ गेम प्लान चल रहा है वो ठीक होगा। आपके सीनियर आपके फेवर में आएंगे, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का लाभ मिलेगा। पति पत्नी के मध्य में इमोशनली अटैचमेंट बढ़ेगा, जो कुछ गलतियों के कारण दूरियां बन गई थी। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए, इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए प्रत्येक दिन आप हनुमान जी का पूजन करें या हनुमान जी को जो है चूरमा का भोग लगाएं। कर्क राशि वाले, जब शनि अपना नक्षत्र चरण को परिवर्तन कर रहे हैं तो आपके जीवन के बहुत ही महत्वपूर्ण पहलुओं पर यह बदलाव करेगा। सबसे पहला, सालों से जिनका वैवाहिक जीवन खराब था उसमें सुधार के योग बनेंगे।
आपकी वाणी दोष में सुधार होगा। आप क्रोधित में आकर कुछ भी बोल देते हैं, क्या करते हैं आपको कुछ नहीं पता, जिसके चलते फ्रेंड सर्कल हो, सभी सर्कल आपके खराब हो रहे थे। तो अब क्या है कि आपकी वाणी में एक मधुरता और एक सुधार आएगा। इसके अलावा मनी सेविंग के लिए बहुत बेहतर टाइम है, आपके पैसे जमा होने चालू हो जाएंगे, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। अचानक अचानक धन की प्राप्ति होगी। पढ़ाई अधूरा छूट चुका था वो ठीक होगा। संतान की तरक्की होगी, संतान कंसीव होने का गुड न्यूज मिलेगा। ससुराल पक्ष के तरफ से धन या सुखों की प्राप्ति होती हुई नजर आएंगी। और एकदम हार चुके थे, मतलब हार करके आपने ये डिसाइड किया कि मुझे नौकरी व्यवसाय में कोई तरक्की नहीं मिल सकता, अब घर पे ही बैठना बेटर है। पहली बार आपको अंदर से एक इंट्यूशन आएगा, सफलता का जुनून आएगा, आत्मशक्ति बनेगा और आप सुखों के साथ कर्म क्षेत्र की ओर भी ध्यान देना चालू कर देंगे। काफी समय से जॉब है, इंटरव्यू है, ढंग का कुछ रिजल्ट नहीं आ रहा था, वह बेहतर आता हुआ दिखेगा। ये लव टू मैरिज के लिए सबसे बेहतर समय है, क्योंकि लव मैरिज में भी एक दूसरे के मध्य में आर्ग्यूमेंट हो रहे थे, इमोशनल अटैचमेंट कम हो रहा था या कुछ हद तक आपके पिता नहीं मानते थे, तो उस मामले में ये लाभ की संभावनाओं को बढ़ाएगा। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि कर्म क्षेत्र में आपकी जीवन शैली अच्छी होगी, सम्मान मिलेगा और गलत रिश्तों से भी बाहर निकल जाएंगे। सारा खेल जुबान का था, या तो आप रिप्लाई नहीं कर रहे थे और कर रहे थे तो लोगों को बुरा लग रहा था। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए? इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए आपको प्रत्येक दिन एक बार शिव चालीसा या शिव तांडव स्तोत्रम का पाठ करना चाहिए। सिंह राशि वाले, जब शनि का नक्षत्र चरण परिवर्तन हो रहा है तो आपके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण फल देगा कि आप अपने जीवन में वैवाहिक जीवन पे ऑटोमेटिक सुधार करना चालू कर दोगे। डिप्रेशन तनाव से बचोगे। बिना मतलब का गलत आरोप इतना लग रहा है कि आप लोगों के समक्ष में कुछ मुंह दिखाने लायक नहीं बच रहे, अब आपका सम्मान वापस मिलता हुआ नजर आएगा। जीवन के बड़े कॉन्सेप्ट पे काम करोगे, व्यर्थ के खर्च को कंट्रोल करोगे, व्यर्थ की संपत्ति जो आपको लिटिगेशन पैदा कर रहा है उसका कॉम्प्रोमाइज करके उसको खत्म करोगे। आप अपने व्यर्थ के स्टाफ्स वगैरह को हटाओगे जो आपका काम बेकार कर रहा है और खर्च हो रहा है। इसके अलावा जो है आप अपने पिता से दूरियां बना रखे थे वो ठीक होता हुआ दिखेगा। कुछ हद तक जीवन साथी के कमियों को छोड़ करके उनकी खूबियों के साथ आप आगे रिश्तों को बढ़ाओगे। विवाह के कोई ढंग के रिश्ते नहीं आ रहे थे तो विवाह के ढंग के कोई रिश्ते आएंगे, या किसी ऐसे पर्सन से संपर्क हो सकता है जिसके साथ आप फ्यूचर में अपना बेहतर कह सकता हूं कि तालमेल बना करके जीवन यापन करने का विचार कर सकते हैं। इसके अलावा जो है संपत्ति का लाभ होगा, कुछ अपनी सुख सुविधाओं की वस्तुओं को परचेज करेंगे। द्वितीय संतान के भविष्य को लेकर अत्यधिक चिंता है वो ठीक होगा, द्वितीय संतान कंसीव होने का गुड न्यूज मिलेगा। सालों का प्रमोशन ठीक होता हुआ नजर आएगा। पेट संबंधी समस्याएं ठीक होंगी, सर दर्द हेडेक से रिलेटेड समस्याएं ठीक होंगी, यात्राएं लाभकारी होंगी। और सबसे बड़ी बात है कि डिप्रेशन से बाहर निकलोगे। काफी समय से डिप्रेशन में आप फंसे हुए थे तो डिप्रेशन से प्रॉपर बाहर निकलते हुए नजर आओगे, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। इसके अलावा जो है सिंह राशि वाले, पैसे जो जमा होंगे ये महत्वपूर्ण नहीं है। हो सकता है कि आप कोई वाहन या संपत्ति भी परचेज करें। और इसके अलावा जो है आप अपने जीवन में जो है जीवन साथी की बातों को मानना चालू करोगे या किसी के साथ पार्टनरशिपिंग में कोई बिजनेस करने का कोशिश कर सकते हो। फिर भी आप इसके प्रभाव को और बेहतर बनाना चाहते हो तो क्या करो? इसके प्रभाव को और बेहतर बनाने के लिए जो है सिंह राशि वाले आपको प्रत्येक दिन हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। कन्या राशि वाले, जब आपके जीवन में शनि नक्षत्र परिवर्तन कर रहा है तो आज से लेकर के अगस्त के महीने में कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। सबसे पहला, शिक्षा आपका पुनरुपेण चालू हो जाएगा। दूसरा, आपके रिलेशनशिप बिल्कुल खराब चल रहे थे, इसमें कुछ हद तक जो है सुधार की स्थिति बननी चालू हो जाएगी। तीसरा, आपके भाई बहनों से, छोटे हो या बड़े हो, दूरियां बनी हुई थी वो ठीक होता हुआ नजर आएगा। काफी समय से अपने घर से दूर हैं, वो पास आने की संभावना बनेगी या आप जा सकते हो। इसके अलावा जो है विदेश यात्रा के लिए समय अत्यधिक लाभकारी है। संतान कंसीव होने का गुड न्यूज है, संतान की तरक्की का गुड न्यूज है, लव मैरिज के योग बहुत ही अच्छे हैं। कर्ज और लोन चिंता बढ़ा रहा है तो अचानक लोन और कर्ज की समाप्ति आप करोगे। इसके अलावा जो है कन्या राशि वाले ससुराल पक्ष से तालमेल ठीक होगा, आपके पुराने रिश्ते वापस से ठीक होंगे, सरकार के पास फंसा हुआ फंड वापस निकलता हुआ दिखेगा। कोई संपत्ति सेल होकर के आधा में लटका हुआ है तो संपत्ति का लाभ मिलना चालू हो जाएगा। आपके संतान भी प्रॉपर्टी वगैरह परचेज कर सकते हैं। किसी प्रकार का कोई व्यर्थ का केस, मुकदमा, स्कैंडल में आप फंसे हुए थे वो ठीक होता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा जो है काफी बदनामी आपकी हुई पड़ी थी गलत रिलेशनशिप के चक्कर में, उससे भी बाहर निकलते हुए नजर आओगे। इसके अलावा सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात क्या है, आपके जीवन साथी से जो दूरियां बनी हुई थी वो ठीक होता हुआ नजर आएगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे कन्या राशि वाले कि आपके हेल्थ और वेल्थ में सुधार जबरदस्त होगा। सर दर्द हो, नेत्र रोग हो, पैर से रिलेटेड समस्या हो, इसमें सुधार की संभावनाएं बढ़ेंगी। आप शांत रहोगे, दिमाग से चलोगे, कर्मठ बनोगे, स्थिरता मन में आएगी और कुछ अपनी सुविधाओं के लिए वस्तुएं भी परचेज कर सकते हो। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए? इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए कन्या राशि वाले प्रत्येक दिन आपको गणेश चालीसा का पाठ करना चाहिए। तुला राशि वाले, जब शनि का नक्षत्र चरण परिवर्तन हो रहा है तो आपके जीवन में आश्चर्यचकित बदलाव होगा। सबसे पहला, आप कोई घर या प्रॉपर्टी बनाना चाहते थे, अधूरा छूट चुका था, थोड़ा काम बचा था, शिफ्टिंग चाहिए, अब आप उसको तुरंत बना के शिफ्ट कर जाओगे, नहीं तो ऐसे भी शिफ्ट कर जाओगे। या कोई प्रॉपर्टी वगैरह में बढ़िया बाधा उत्पन्न हो रहा है वो ठीक होता हुआ दिखेगा, यानी बाधा ऐसा उत्पन्न हो रहा था कि बहुत एक्सट्रीम लेवल का, वो ठीक होता हुआ दिखेगा। मनी सेविंग बिल्कुल जीरो, पारिवारिक तालमेल खराब, मित्रों से मतभेद, बड़े भाई बहनों से तालमेल खराब, आर्ग्यूमेंट, जीवन साथी से आर्ग्यूमेंट, जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब हो रहा है, इन चीजों से अब बाहर निकलते हुए नजर आओगे। पार्टनरशिपिंग में काम बेहतर चलेगा। आप अपने किसी रिश्तेदार को अपने बिजनेस में इन्वॉल्व करके रखे थे या अपनी कंपनी में जॉब लगा करके रखे थे और वही चारों तरफ आपकी इज्जत को मटिया मेल कर रहा है, अब आप उसको साइड कर रहे हो, या तो खुद साइड हो जाओगे ना तो उसको साइड कर दोगे, क्योंकि बहुत हो गया अब इमोशनल लड़ाई, अब होगा डेंजरस लड़ाई।
इसके अलावा जो है संतान की प्राप्ति है, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में कुछ लाभ मिल जाएगा। मनी सेविंग बिल्कुल जीरो था क्योंकि कर्ज ज्यादा था, कर्ज की मुक्ति आपके जीवन में खत्म होगी। माता का स्वास्थ्य में सुधार होता हुआ दिखेगा, आपको भी पेट और गले से रिलेटेड और नेत्र से रिलेटेड समस्या से सुधार होगा। विवाह के ढंग के रिश्ते नहीं थे, आएंगे। जीवन साथी गुस्सा होकर चली गई थी, वापस आएगी या वापस आ जाएगा। इसके अलावा जो है कहीं विदेश जाने की संभावना या घूमने की बेहतर कुछ बेहतर प्रोग्राम सेट कर सकते हो। आप समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाहता हूं, इसमें भी लाभ की संभावनाएं बनेंगी। द्वितीय संतान को लेकर बहुत पैसे खर्च हो रहे हैं, उसमें सुधार होता हुआ दिखेगा। इसके अलावा आप ए, किसी को, स्त्रियों को गर्भ से रिलेटेड, पैर से रिलेटेड, पेट से रिलेटेड कोई समस्या है तो वो उसमें बेहतर सुधार के योग बनते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा तुला राशि वाले पार्टनरशिपिंग में आप कुछ अच्छे योगदान भी कर रहे हो, फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाना है तो प्रत्येक दिन सम्मी के वृक्ष के समक्ष जो है एक सरसों तेल का दीप प्रज्वलित कर दो, लाभ की संभावनाएं तो मैं दे ही रहा हूं तुम्हें। वृषभ राशि वाले, माफ करेंगे, वृश्चिक राशि वाले, जब शनि अपने नक्षत्र को परिवर्तन करेगा तो आज से लेकर 18 अगस्त तक आपके जीवन में कुछ बड़ा हो रहा है। सबसे पहला आपकी संपत्ति लिटिगेशन खत्म हो जाएगी, आत्मविश्वास बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आप क्रोध में अपने अंडर में काम करने वाले स्टाफ्स को, भाई बहनों को, रिश्तेदारों से, मित्रों से, सभी से दूरियां जो बना रखे थे और एक कोप भवन में जिंदगी जी रहे थे, अब आप लोगों से तालमेल ठीक करोगे, थोड़ा झुकना तो पड़ता ही है। मान सम्मान की ख्याति इतनी पहुंच रही थी कि डिप्रेशन में चले गए थे, वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। इसके अलावा जो है अचानक कर्ज की मुक्ति करेंगे, साथ में गुप्त शत्रु भी आपके समक्ष टिकने नहीं वाला है। किसी कारण से गलत रिश्ते में या अपयश या अपव्यय में बहुत पैसा खर्चा कर रहे थे या डुअल रिश्ते में थे, उससे बाहर निकलते हुए जाएंगे, क्योंकि उस रिश्ते के चलते आपके माता पिता, परिवार, रिश्तेदार सब दूर हुए पड़े थे। अब आप फाइनली अपने परिवार और लोगों के बीच में अट्रैक्शन बढ़ाओगे। इसके अलावा जो है, जो काफी समय से घर में बैठे हुए थे, आपके लिए नए नौकरी व्यवसाय के योगों में जबरदस्त वृद्धि के अवसर दिखते हुए नजर आएंगे। साथ में पिता से आपके तालमेल बहुत ही अच्छे होते हुए नजर आएंगे। साथ में सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि आप अपना छोड़ा हुआ नौकरी जो लंबे समय से छुट्टी लेके रखे थे या छोड़ा हुआ व्यवसाय को दोबारा रिकंटिन्यू करने के लिए तत्पर है। साथ में सरकारी पक्ष में आपका बहुत ही बढ़िया लाभ मिलता हुआ दिखेगा, बैंक बैलेंस आपके बढ़ेंगे, गुप्त शत्रु आपसे स्वयं दूर होते हुए नजर आएंगे। और इसके अलावा पिता से आपके रिश्ते तो अच्छे होंगे, पिता का स्वास्थ्य भी ठीक होता हुआ नजर आएगा, पिता की संपत्ति का लाभ मिलेगा, खुद की संपत्ति में विवाद खत्म होगा। फिर भी इसके प्रभाव को बेहतर बनाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए, आपके लिए मैं बहुत ही आसान उपाय बताता हूं। सैटरडे सैटरडे के दिन जो है आप खीर बना करके गरीबों को खिला लीजिए, बेहतर रहेगा।
धनु राशि वाले, जब शनि अपने नक्षत्र को परिवर्तन करेंगे तो आपके जीवन में जो है बड़ा बदलाव होगा। धनु राशि वाले, आपका आत्मविश्वास और कॉन्फिडेंस बढ़ता हुआ दिखेगा। सभी लोगों से आप अपने अपना रिलेशनशिप खराब कर रखा था, वाणी खराब थी ना, कुछ भी बोल देते थे लोगों को, तो कुछ समय के लिए समझ में ही नहीं आ रहा था कि इसकी ऐसे स्वभाव कैसे हो गया या ये कैसे ऐसी हो गई। अब आपका वाणी में सुधार होगा। स्थिरता मन मनुष्य को कुछ भी करा सकता है। सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? मन की स्थिरता। अगर आपके जीवन में आपका मन स्थिर है तो फिर जीवन में कमी किस चीज का है? तो मन की स्थिरता आपके जीवन के मैक्सिमम प्रॉब्लम को सॉल्व करता हुआ दिखेगा धनु राशि वाले। इसके अलावा जो है संतान से मतभेदता खत्म होगा, मतलब आपका संतान से प्यार और लगाव बढ़ता हुआ दिखेगा। पदोन्नति प्रमोशन के लिए समय बहुत ही बेहतर है, मेंटल पीस मिलता हुआ दिखेगा। इसके अलावा जो है आपके पिता से और सीनियर से तालमेल अच्छे होंगे। विदेशों में जो रह रहे हैं उनका पासपोर्ट या वीजा रुक गया है, उनके लिए समय बहुत ही बेहतर है। और एक बात, किसी गलत रिश्ते में आप बहुत पैसे खर्च कर रहे हो, अब आप उस रिश्ते से बाहर निकलोगे। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है ना कि पुराने लव लाइफ या फिर जीवन साथी क्रोधित होकर के जो चली गई थी वो वापस आते हुए दिखेगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या वाकई में पैसा का शक्ति सब कुछ है? शायद हो सकता है बिल्कुल कमजोर हुए पड़े थे तो आप पैसे बढ़ेंगे तो आपके जीवन में ठीक होगा, स्मरण शक्ति ठीक होगा, मेंटल पीस मिलेगा, कोई जॉब है, इंटरव्यू है, पास होने की संभावनाएं बनेंगी, संतान कंसीव होने का गुड न्यूज है। कुछ कुछ बच्चे आपको कंटिन्यू उल्टा पुल्टा बोल रहे हैं तो आपके फेवर में आते हुए दिखेंगे और spiritual जगह पे आप घूमने जाने के प्लानिंग सेट कर सकते हो। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए? इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए आपको हनुमान चालीसा या तो पढ़ना चाहिए या पर डे सुनना चाहिए। धनु राशि वाले। मकर राशि वाले, चलिए जानते हैं कैसा रहेगा आपके जीवन में जब शनि अपने नक्षत्र को परिवर्तन करेगा। मकर राशि वाले, सबसे पहला कि आपका लगन का मालिक है और शनि द्वितीय चरण में जा रहा है पूर्वा भाद्रपद का, तो आज से आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस और एक इंडिविजुअल जीने की ताकत आएगी। दूसरी महत्वपूर्ण बात, आपकी वाणी पे सुधार होगा, मन कॉन्सेंट्रेट होगा। इसीलिए आप अपने व्यापार में जो आपके अच्छे कस्टमर थे या जॉब में जो आपके अच्छे अच्छे लोग थे, सीनियर अधिकारी, क्लर्क वगैरह, इन सभी से आप अपने रिश्तों को ठीक करेंगे। मन चाह स्थानांतरण है, काफी समय से आप अपने घर पे दूरी बना रखे हैं तो उसमें सुधार होता हुआ दिखेगा। माता का स्वास्थ्य ठीक होगा, पिता से आपके तालमेल अच्छे होंगे, पुराने कस्टमरों से आप अपने लिंक को जोड़ेंगे, जहां भी आपके मोटे फंड फंसे हुए हैं वो आप बाहर निकलेगा। व्यर्थ का खर्चा आपको लोन और कर्जदार बना दिया है, तो आप लोन और कर्जदार लेने से, कर्ज लेने से बचेंगे। इवन की जो पुराने भी खर्च हैं इसको भी आप कंट्रोल करने का कोशिश करेंगे। इसके अलावा मकर राशि वाले, आपके बड़े भाई बहनों का स्वास्थ्य जो खराब चल रहा था वो ठीक होगा। आपके ससुराल पक्ष से रिश्ते अच्छे होंगे। आपके जीवन में जो है अचानक अचानक धन आएंगे। विदेशी ताल्लुकात आपके ठीक होंगे। संपत्ति और वाहन में आप संपत्ति को चूज करेंगे क्योंकि व्यर्थ के पैसों को बर्बाद करने से बचेंगे। सामाजिक वैल्यू आपकी अचानक बढ़ेगी। काफी समय से समाज से कट कट के आप रह रहे थे और भरोसे में थे कि आपका कोई साथ देगा, अब आपको समझ में आ गया कोई साथ नहीं देगा, तो आप शांत मन से अपने आप को जीने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा जो है सबसे महत्वपूर्ण आपकी जुबान सुधर जाएगी। या तो आप कहीं समझ में कुछ आएगा तो बोलेंगे नहीं, और अगर बोलेंगे तो अच्छे से तरीके से बोलेंगे। इसके अलावा जो है खुद की संपत्ति का पे हाथ लगा सकते हैं, ये बड़ी अच्छी बात दिख रही है। कुछ गैजेट्स वगैरह हल्के फुल्के परचेज कर सकते हैं, लेकिन आप अपने औकात से ज्यादा काम करने वाले नहीं हैं। हर बार अपने औकात से ज्यादा काम करते हैं ना, इस बार आप अपने औकात से ज्यादा काम नहीं करने वाले हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। फिर भी इसके प्रभाव को, अच्छा एक चीज और है, जहां भी आपका फंड फंसा हुआ वो निकलेगा, वो सरकार का हो, पब्लिक का हो, रिश्तेदारों के पास हो, मामा मौसी जीजा साली किसी के पास भी हो, जिसको आपने दे रखा था वो फंड निकलेगा। और आपके पैसे किसी के पास पड़े थे, थे ए, ए, आपको देने थे, तो वो भी आप उसको रिटर्न करके अपना व्यर्थ का इज्जत प्रतिष्ठा को बचा लोगे जो खराब हो रहा था। बहुत अच्छा बदलाव हो रहा है। विवाह के बहुत अच्छे अच्छे योग बनेंगे और एक नए रिश्ते पे जाने के लिए आप तत्पर हो, तैयार हो, क्योंकि लाइफ में कुछ ऐसा अनहोनी होने वाला है जो अनएक्सपेक्टेड रहेगा। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाना चाहते हैं तो क्या करना चाहिए? सुबह और शाम भगवान शिव के समक्ष एक शुद्ध घी का दीप जलाइए और ओम नमः शिवाय का 108 बार मंत्र का जाप करिए। अगर आपके आसपास शिवलिंग है तो 5 परिक्रमा करिए और 5 बार जल चढ़ाइए। कुंभ राशि वाले, जब शनि स्वयं नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हैं, जो आपके स्वयं राशि के मालिक होते हैं, तो आपके जीवन पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? कुंभ राशि वाले, शनि के इस नक्षत्र परिवर्तन में आपका मन में जो विचलन उत्पन्न हो रहा है, आपके मन में जो नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, आप घबरा गए हैं, वो सुधार होगा। कुंभ राशि वाले, शनि के नक्षत्र परिवर्तन में सबसे पहला आपका आत्मबल मजबूत होगा। और जब किसी का आत्मबल मजबूत होता है ना, तो उसके जीवन में उसकी स्थिरता बढ़ती है। यानी अब शांत हो जाओगे, शांत होने के बाद व्यर्थ के खर्च पे कंट्रोल करोगे, कर्ज लेने से बचोगे, सम्मान जो चला गया था वो आपको वापस मिलेगा। पिता के स्वास्थ्य बहुत खराब चल रहे थे उसमें सुधार होगा। विदेश जाने से related passport, visa, green card को लेकर जो भी समस्या है वो ठीक होगा। द्वितीय संतान का स्वास्थ्य ठीक नहीं था वो ठीक होगा। छोटे भाई बहनों के स्वास्थ्य को लेकर के या छोटे भाई बहनों से मतभेदता, लड़ाई झगड़े को लेकर के बहुत परेशान है, वो ठीक होगा। आपकी स्वयं की संपत्ति का विवाद होते होते बार बार टल रहा था, अब फाइनली उस खत्म होता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा जो है आपके पुराने मित्रों से या पुराने लव लाइफ में पुराना सुधार होता हुआ दिखेगा। आपके वैवाहिक जीवन में सुधार होता हुआ दिखेगा, क्योंकि आपके अंदर एक स्थिरता, कर्मठ और आत्मबल आएगा। तो आप ज्ञान और बुद्धि के दम पे जो है अपने जीवन के परफेक्ट डिसीजन को लेना चालू करोगे। साथ में जीवन साथी का हेल्थ इशू बहुत था, उसमें सुधार होता हुआ दिखेगा। जिसके सालों से विवाह के ढंग के रिश्ते नहीं आ रहे थे वो आएंगे। इसके अलावा जिनको द्वितीय विवाह करना उनके लिए अचानक घूम फिर के एक रिश्ता नजर आता हुआ दिखेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे क्या है कि पेट का, हृदय का, सर दर्द का, गले का और पैरों से जो कष्ट है, कुछ नेत्र संबंधी जो कष्ट है, इसमें सुधार होगा। आपके द्वितीय संतान का हेल्थ ठीक होगा, द्वितीय संतान का कंसीव होने से रिलेटेड गुड न्यूज मिलेगा। पार्टनरशिपिंग में आप कोई काम चालू करोगे या नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन करना चाहते हो वह बेहतर होगा। खास करके जिनको विदेशों में नौकरी परिवार में नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन करना है ना, उनके लिए समय सबसे ज्यादा बेहतर होगा। सामाजिक वैल्यू आपकी बढ़ेगी। आप अपने जीवन में पुराने स्टाफ्स के साथ कुछ नए प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हो। मोटा इन्वेस्टमेंट और फंड आता हुआ नजर आएगा। और लोन और कर्ज की समाप्ति करने के बाद सबसे बड़ा डिसीजन जो आप अपने जीवन में लेने वाले हो वो ये है कि आप इंडिविजुअल स्वतंत्र होकर के जीवन का आज से शुरुआत करोगे। मतलब आपका आत्मबल और आत्मशक्ति वापस आ रहा है। फिर भी इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए क्या करना चाहिए? इसके प्रभाव को बहुत बेहतर बनाने के लिए आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए और कोशिश करना चाहिए हर सोमवार के दिन एक नारियल फोड़ करके शिवलिंग पे चढ़ाने का। मीन राशि अंतिम राशि, जब शनि नक्षत्र परिवर्तन करेगा तो आपके जीवन पे क्या प्रभाव पड़ेगा? मीन राशि वाले, सबसे पहला शनि जब नक्षत्र परिवर्तन करेगा तो आपके जीवन में तीन चीजों में फटाफट सुधार आएगा, जिसमें सबसे पहला बात कि आपके बड़े भाई बहनों से और रिश्तेदारों से जो दूरियां बनी थी वो ठीक हो जाएंगी। दूसरा महत्वपूर्ण बात कि आपके मस्तिष्क पे जो व्यर्थ की हलचल, क्रोध और उस क्रोध के चक्कर में अशब्द वाणी या क्रोध के चक्कर में मानसिक स्थिरताओं में दिक्कतें थी और कुछ भी बोल देते थे, वो ठीक हो जाएगा। आपके जीवन साथी से आर्ग्यूमेंट खत्म होगा, लव लाइफ को लेकर के रिश्ते ठीक होंगे, प्रथम संतान के करियर के लिए समय अच्छा है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे एक बात मैं यह बताना आपको बताना चाहूंगा कि आप कुछ लोन कर्ज की समाप्ति करेंगे और कुछ मोटे फंड भी या लोन भी ले सकते हैं। आपको कुछ महंगे गिफ्ट की प्राप्ति हो सकती है। जीवन साथी और आपके मध्य में किसी कारण से भी कुछ दूरियां थी वो ठीक होगा। पासपोर्ट, वीजा, ग्रीन कार्ड को लेकर समस्याएं जो चल रही हैं वो ठीक होगा। आपका स्थानांतरण होने की संभावना बन रही है। दूर जाके कोई व्यवसाय करने के लिए आप प्रयासरत हैं, वो होता हुआ नजर आ रहा है। लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट का लाभ मिलता हुआ आपके जीवन में नजर आएगा।
बहुत मेंटल पीस खराब हो चुका है। कुछ लोग तो ऐसे सिचुएशन में है कि थोड़ा सा हैवी ड्रिंक या नशा करने में लगे हुए हैं, तो उसमें भी सुधार होता हुआ दिखेगा। आपके परिवार के लोग आपको काट चुके थे, अब आपके साथ कनेक्टिविटी को बढ़ाएंगे, आपके सीनियर सपोर्ट करेंगे, कोई पुराने वेल भी सर आकर के आपके जीवन को ठीक करता हुआ नजर आएगा। सालों का प्रमोशन होता हुआ नजर आएगा अगस्त तक में। और इसके अलावा जो सबसे ज्यादा आपके जीवन में लाभ की स्थिति है कि आपका एक्स्ट्रा इनकम का कुछ रास्ता खुलेगा। जो लॉटरी सट्टा से मार्केट में बड़ा बड़ा नुकसान करके बैठे हुए हैं ना, और आप बोल रहे हैं कि अब तो लाइफ ऐसे ही चलेगा लगता है, पुनः वसूल होता हुआ नजर आएगा। हालांकि मैं उसका नहीं रहा हूं, जो दिख रहा है वो व्यर्थ का केस मुकदमा, स्कैंडल से आप बचोगे। इसके अलावा आपके ही परिवार के लोग आपकी इज्जत को मटिया मेल करने में लगे हुए थे, वो ठीक होता हुआ दिखेगा। साथ में इनकम टैक्स वगैरह से रिलेटेड कुछ परेशानियां थी, व्यर्थ का नौकरी को झूठ बोल के निकाल दिया गया, इसमें सुधार होता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा जो है आपके ससुराल पक्ष से भी कुछ हद तक तालमेल ठीक होगा। फिर भी इसके प्रभाव को बेहतर बनाने के लिए करना क्या चाहिए? इसके प्रभाव को बेहतर बनाने के लिए हर सैटरडे के दिन आप खीर बनाइए, और खीर जो है या तो शनि मंदिर या भगवान शिव को भोग लगाइए, कुछ खीर गरीबों को बांटिए, प्रसाद के रूप में स्वयं भी ग्रहण करिए। बदलाव तो होना तय है, जब उपाय सही होगा और प्रिडिक्शन सही होगा और कर्म सही होगा तो बदलाव होगा। तो प्रिय मेष से लेकर मीन राशि वाले, शनि अपने नक्षत्र चरण को परिवर्तित कर रहे हैं। कैसा रहेगा मेष से लेकर मीन संपूर्ण जानकारी मैंने दिया है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।